दोस्तों, इस वीडियो के ज़रिए आपको बताने जा रहा हूँ, घर परिवार को बर्बाद कर देते हैं महिलाओं के ये काम। घर में नहीं होती माँ लक्ष्मी का वास। दोस्तों, हिंदू धर्म में घर की बहू बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना जाता है। अक्सर कहा जाता है कि घर की औरतें किसी भी घर को चाहे तो स्वर्ग बना सकती है और किसी भी घर को चाहे तो नर्क बना सकती है। वो घर की महिलाएं ही होती है जो किसी व्यक्ति के जीवन को बेहतर बना करके उसके जीवन में सुख समृद्धि लाती है। पत्नी के रूप में जहां एक महिला हर कदम पर अपने पति का साथ देती है, उसे जीवन का सही मार्ग दिखाती है, वही बेटी के रूप में वह लक्ष्मी के समान होती है। आपने भी यह कहावत सुनी होगी कि किसी सफल व्यक्ति के पीछे महिला का ही हाथ होता है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो काम जिन्हें अगर औरतें नहीं करती है तो उनके घर में सुख संपत्ति का वास होता है, और अगर वो काम करती है तो उसके घर में दरिद्रता का वास होता है। घर की औरतों को ये काम नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से घर में दरिद्रता आती है। अगर आपकी ज़िंदगी में कई सारी मुसीबतें आ रही है या फिर आपको ऐसा लगता है कि अगर आपका जीवन असफलता की ओर अग्रसर हो रहा है, तो आप इन सब वजह को हर रोज़ आने होने वाले कामों का कारण मान सकते हैं। घर की महिलाओं की इन आदतों और कामों की वजह से आपकी किस्मत खराब हो सकती है। तो आइए जानते हैं कि घर की महिलाओं को वो कौन से काम है जो नहीं करना चाहिए। दोस्तों, भूलकर भी घर की औरतों को ये काम करने नहीं करने चाहिए। जिस घर में महिलाएं झाड़ू को पैरों से लगाती है या पैर से ठोकर मारती है, वह कभी भी लक्ष्मी का वास नहीं होता। ऐसे घर में हर वक्त दरिद्रता छाई रहती है। अगर आपके घर की महिलाओं की आदतें हैं कि वो तवा और कढ़ाई जैसे बर्तन गैस पर या चूल्हे पर रखकर ही सो जाती है, ऐसे घर में लक्ष्मी कभी वास नहीं करती। यह गरीबी और दुख का कारण बनता है। जिस घर की महिलाएं पैर की ठोकर से या पैर से दरवाज़ा खोलती है, वहाँ से भी धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज़ होकर चली जाती है। इसलिए अगर आपके घर में ऐसा होता है तो तुरंत रोकें। अगर घर की महिलाओं को घर की दहलीज पर भोजन करते हुए देखे तो तुरंत उन्हें मना कर दे, क्योंकि ये भी घर की बर्बादी का मुख्य कारण होता है। हिंदू शास्त्र में यह बेहद ही अशुभ माना जाता है।
घर की महिलाएं अगर रात में रसोई में झूठे बर्तन रखकर सोती है तो यह गरीबी को दावत देने जैसा होता है। ऐसा ना होने दे। घर में सुख शांति के लिए हफ्ते में एक बार समुद्री नमक से पोछा लगवाए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। जिस घर की महिलाएं प्रातःकाल की बजाय काफ़ी देर से घर में झाड़ू लगाती है, उस घर में दरिद्रता आती है। इसलिए ये आदत भी अपने घर के औरतों से बदलवाने की कोशिश करें। अगर किसी घर की महिला को देर तक सोने की आदत हो तो वह घर और परिवार के लिए अशुभ होता है। देर तक सोने वाली महिलाएं अपने पति और परिवार और ससुराल के लोगों के लिए असफलता का कारण बनती हैं।